ओम नमः शिवाय। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं साल 2020 में धनतेरस का त्योहार किस दिन पड़ रहा है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, खरीदारी का शुभ मुहूर्त क्या होगा। इस बार धनतेरस दो तिथियों में पड़ रहा है, तो तिथि कब से प्रारंभ हो जाएगी, त्रयोदशी की किस तारीख को और किस तारीख में जब खत्म होगी, तो दोनों ही तारीखों में आप कब कब शुभ खरीदारी कर सकते हैं। धनतेरस के दिन शुभ खरीदारी के लिए आप किन चीजों की खरीदारी करें उसकी भी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने जा रही हूं। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, जरूर देखें, क्योंकि ये जानकारी बहुत उपयोगी साबित होती है। क्योंकि हम धनतेरस के दिन जब खरीदारी के लिए जाते हैं तो हम ऐसे ही नहीं खरीदारी हमें करनी चाहिए, शुभ मुहूर्तों में खरीदना चाहिए किसी भी चीज को हम खरीदने जाते हैं। तो वीडियो जरूर देखें। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूं कि धनतेरस जो इस बार त्योहार हम मना रहे हैं, जो पड़ रही है तारीख, वो पड़ रही है 13 नवंबर को। 13 नवंबर को शुक्रवार का दिन है और 13 नवंबर को हम धनतेरस मनाएंगे। लेकिन तिथि प्रारंभ हो जाएगी 12 तारीख से ही। 12 और 13 दोनों ही दिन त्रयोदशी तिथि पड़ती है, तो ऐसे में हम दोनों ही दिन खरीदारी कर सकते हैं, वो भी मुहूर्त मैं आपको बता देती हूँ। धनतेरस के दिन दोस्तों खरीदारी जब हम करते हैं तो कुछ ऐसी चीजों की खरीदारी करनी चाहिए जो आपके जीवन में शुभता लेकर आए। तो धनतेरस के दिन, जैसा कि मैंने पहले भी वीडियोस में बताए हैं कि 13 गुना ज्यादा शुभता आपके जीवन में मां लक्ष्मी की कृपा लेकर आता है। जो भी चीजें, जो भी वस्तुएं हम धनतेरस के दिन खरीदते हैं, धन तेरह होता है, वो 13 गुना ज्यादा बढ़ोतरी आपके जीवन में होती है। तो धनतेरस के दिन आप सोने चांदी के आभूषण खरीदें पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे आप बर्तन खरीद सकते हैं। बर्तन खरीदना भी बहुत शुभता लेकर आता है आपके जीवन में। आप नए वस्त्र खरीदें। आप घर के उपयोग के लिए अगर इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट लाना चाहते हैं, चौथे नंबर पर आप वो खरीद सकते हैं। कई लोग वाहन खरीदते हैं, इसे दिन बुकिंग पहले से करके रखते हैं और धनतेरस वाले दिन घर लाते हैं। तो ऐसी चीजों की खरीदारी आपके जीवन में शुभता लेकर आती है। झाड़ू धनतेरस के दिन जरूर खरीदें। तो अब मैं आपको पूजा का जो शुभ मुहूर्त है वो बताती हूं। इस दिन हम पूजा किन की करते हैं? इस दिन हम पूजा करते हैं भगवान कुबेर की, धन के देवता की, धन्वंतरी जी की पूजा करते हैं और मां लक्ष्मी की पूजा करते हैं। तो आपको पूजा का मुहूर्त मैं बताती हूं, अब नोट कर लीजिए वो मुहूर्त क्या होगा। तो इस बार धनतेरस की जो त्रयोदशी तिथि है 12 नवंबर गुरुवार को रात्रि नौ बजकर तीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगी, जो कि 13 नवंबर शुक्रवार को शाम पांच बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। तो ऐसे में धनतेरस 13 नवंबर को हम मनाएंगे।
धनतेरस के दिन जो पूजा का जो समय होगा वो क्या होगा वो आप नोट करें। शाम को पांच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम को पांच बजकर उनसठ मिनट के मध्य का जो मुहूर्त है वो सबसे शुभ है, तो इस समय आप पूजा कर लें। खरीदारी के लिए अगर दिल्ली के मुताबिक अगर समय की बात करूं मैं तो धनतेरस का जो शुभ मुहूर्त होगा वो होगा पांच बजकर चौंतीस मिनट से छह बजकर एक मिनट तक। तो इस बीच आप जो शुभ मुहूर्त है वो है। खरीदारी के लिए आप देखिए 12 नवंबर को भी, क्योंकि तिथि प्रारंभ हो जाएगी त्रयोदशी, आप कर सकते हैं। इसके लिए जो शुभ समय होगा वो होगा सुबह के 11:20 से 12:04 तक, अभिजीत मुहूर्त है ये, तो इस अभिजीत मुहूर्त में आप अपने घर धनतेरस की खरीदारी कर ला सकते हैं वस्तुएं। और इसके बाद एक रात्रि का भी समय है आठ बजकर बत्तीस मिनट से नौ बजकर अट्ठावन मिनट तक, अमृतकाल होगा ये। तो इस अमृतकाल में भी आप 12 नवंबर को भी धनतेरस की खरीदारी कर सकते हैं। 13 नवंबर को खरीदारी करना चाहते हैं तो जैसा कि तिथि प्रारंभ हो रही है 12 को, तो ये समय जो है ये सुबह का होगा। तो सुबह 11:20 से 12:04 तक का जो मुहूर्त है अभिजीत मुहूर्त है, तो इस समय ही आप धनतेरस की खरीदारी 13 नवंबर को करेंगे। अब कुछ लोग नक्षत्रों के हिसाब से भी खरीदारी करते हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं 12 नवंबर को, जो कि गुरुवार का दिन है, रात्रि नौ बजकर तीस मिनट से 13 नवंबर की सुबह छह बजकर बयालीस मिनट तक हस्त नक्षत्र होगा। तो आप इस समय खरीदारी अगर हस्त नक्षत्र में करना चाहते हैं तो कर लें, त्रयोदशी की तिथि है ये। 13 नवंबर को जो होगा शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र होगा चित्रा, सुबह छह बजकर बयालीस मिनट से शाम के पांच बजकर उनसठ मिनट तक त्रयोदशी तिथि रहेगी। तो इस बीच भी आप अगर खरीदारी करना चाहते हैं नक्षत्रों के हिसाब से शुभता देखकर, तो आप बिल्कुल करें। तो दोस्तों पूजा का शुभ मुहूर्त मैंने आपको बता दिया, शुभ खरीदारी का मुहूर्त बता दिया 12 नवंबर और 13 नवंबर, क्योंकि त्रयोदशी तिथि दोनों दिन बीतेगी, तो आप अभिजीत मुहूर्त और अमृतकाल में 12 नवंबर को भी, और अभिजीत मुहूर्त क्योंकि जल्दी खत्म हो जाएगा 13 नवंबर को त्रयोदशी तिथि, तो आप कर सकते हैं ग्यारह बजकर बीस मिनट से बारह बजकर चार मिनट तक का ये समय है। दोस्तों ये तमाम जानकारियां उपयोगी होंगी। आप जब खरीदारी के लिए जाएंगे तो किन वस्तुओं को खरीदें इस पर भी एक मैंने वीडियो बनाया है, और किन वस्तुओं को आपको भूल कर भी धनतेरस के दिन घर नहीं लाना चाहिए, दारिद्रता लेकर आती हैं वो चीजें, आपके जीवन में अशुभता लेकर आती हैं, ये वीडियोस भी आप जरूर देखिए। तो खरीदारी के पहले आपकी तमाम जानकारियां साथ लेकर जाएं, आपके जीवन में मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। भगवान कुबेर, भगवान धन्वंतरी का आशीर्वाद आपको इस धनतेरस प्राप्त जरूर हो, ऐसी मेरी कामना है। वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा। ये जानकारियां महत्वपूर्ण मैंने कोशिश की है अपनी तरफ से आपको देने की समय पर, क्योंकि यही आपके उपयोग में आएंगी आगे जब आप खरीदारी के लिए जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, जानकारी अपने तक ना रखकर आगे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर कीजिए। इसी तरह की जानकारियों के लिए अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। जय माता रानी।